करें, इस खेत का क्या करें? जो किसानों की मौत हुई उन पर बोलिए। आप कहीं नजर क्यों नहीं आ रहे, सड़कों पर क्यों नहीं आ रहे? आपको डर लगता है बीजेपी से? वोटर जो है दरअसल वो नहीं समझ पा रहा कि वोट किस समाजवाद को दें, इस समाजवाद को दें या उस समाजवाद को दें।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने भी सत्ता हथियाने के लिए दंगे कराए थे। क्लास के सबसे शैतान बच्चे को मॉनिटर बना दिया जाए तो फिर वहां पे शोर शराबा नहीं हो सकता।
चुनाव करीब आने दिए और थोड़ा आपकी MAHAUL GARAM होने दिए, हम लोग और गर्मी बढ़ाएंगे।
कि हमने पूर्वांचल को साथ दिया, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे देकर और जेवर एयरपोर्ट देकर पश्चिम को साथ दिया, विकास की बयार बहा दी। आप जनता की तकलीफ को समझते हैं, दुख को समझते हैं, दर्द को समझते हैं, ठीक है, आप सब समझते हैं, तो आप फिर महंगाई को क्यों नहीं समझते? आप बेरोजगारी को क्यों नहीं समझते?
किसानों का पूरा कर्जा माफ होगा और बिजली बिल हाफ होगा।
जो लोग पार्टी से निकाले गए वो कहते हैं कि दरअसल हम दो करोड़ रुपए मांगे थे, डेढ़ करोड़ ही पहुंचा पाए, इसलिए हमें निकाल दिया गया।
ये लाइन लगवा के तीन तीन चार चार घंटे बर्बाद किया, जहाँ पाया वहाँ लाइन लगवा दी।
ना सपा की सरकार से ना भाजपा की सरकार से उत्तर प्रदेश में गुंडा अपराधी माफिया डरते हैं तो सिर्फ बहन कुमारी मायावती जी की सरकार से।
तस्वीरों को देखकर आप समझ गए होंगे कि हम कहां मौजूद हैं। पश्चिम उत्तर प्रदेश से होते हुए अवध के रास्ते निकले, अब हम आ चुके हैं ऐतिहासिक स्थली लखनऊ। उत्तर प्रदेश चुनावों की बात हो और लखनऊ की बात ना हो तो ये मुनासिब नहीं। इसी के साथ जब रणभेरी बज चुकी है, शंखनाद हो चुका है चुनावों का, तो लखनऊ ना आए तो ये भी मुनासिब बात नहीं। इस वक्त हम लखनऊ में मौजूद हैं, ये पश्चिमी विधानसभा का इलाका लगता है। यहां हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर माहौल किस लिहाज का है, माहौल कितना गर्म है। ऐसे में हमारे साथ यहाँ नेतागण भी मौजूद हैं और साथ ही साथ सम्मानित जनता भी मौजूद है। एक बार जोरदार तालियां हो जाए कार्यक्रम के लिए, सभी के लिए। इसके साथ ही साथ क्या है अब दरअसल जो ये सियासी लड़ाई है ये तो तभी खत्म होगी जब मतपेटियां खुलेंगी। मतपेटियां खुलेंगी, किसकी किस्मत खुलेगी, ये भी बहुत जरूरी चीज है। साथ ही साथ कौन कितना गर्दिश पे है इसको भी जानने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ये भी देखेंगे कि जो सत्ता पक्ष में है उनसे लेखा जोखा लेंगे कि उन्होंने आखिर किया तो क्या किया, और विपक्ष से ये जानने की कोशिश करेंगे कि उनके पास क्या है जो सत्ता वाले नहीं दे पाए। तो ऐसे में सबसे पहले आपका सभी मेहमानों से तारुफ करा देता हूं, परिचय का सिलसिला है। सबसे पहले मेरे साथ बीजेपी से अशोक पांडे जी मौजूद हैं। अशोक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। मेरे साथ प्रसपा से साउद खान जी मौजूद है, बहुत बहुत स्वागत है आपका। इसी के साथ मेरे साथ सुमैया राणा जी मौजूद हैं, आप समाजवादी पार्टी से, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। इसी के साथ मेरे साथ मौजूद है अंशु अवस्थी जी, कांग्रेस से आप, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। हमारे कार्यक्रम की एक परंपरा है दरअसल नेता लोगों कि हम लोग प्रवचन से ज्यादा वचन पर बात करेंगे कि जनता को आप क्या वचन देते हैं, किस तरीके से आपने जो काम किए उसको लेकर और जो आप आगे काम करने जा रहे हैं उसको लेकर। सबसे पहले क्योंकि सत्ता में आप हैं तो आपसे सवाल बनता है। सवाल क्या बनता है दरअसल, आप लेखा जोखा प्रस्तुत कर दीजिए कि आपने क्या कुछ काम करे जो आपको लगता है, आपको फक्र महसूस होता है कि हम ही करवा सकते थे, अगर ये रहते तो नहीं करवा पाते, सपा वाले रहते तो नहीं करवा पाते, और कांग्रेस बाकी सब किसी की बस की नहीं है। ये बताइएगा।
देखिए, ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश के चौमुखी विकास के लिए पिछले पाँच सालों में अगर ये दो साल की त्रासदी कही जाए कोरोना को लेकर के तो इसको अगर हटाएं आप तो इसमें लगभग लगभग पिछले 40 सालों में जो सरकारों ने काम नहीं किया होगा वो हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने काम किया है। जैसे हमारे गन्ना किसान थे, आत्महत्या कर रहे थे, हमारी सरकार के गठन होते ही पहली कैबिनेट में 316 करोड़ रुपए उनको जो है पैसे तुरंत दिए गए। किसानों के जो है किसानों का जो पैसा बकाया था गन्ना,
आप कह रहे हैं कि गन्ना किसान पहले आत्महत्या करते थे, आपकी सरकार आई तो आपने इतने इतने करोड़ का पैकेज दिया, लेकिन वो किसान कौन है जो अभी तक सड़कों पर थे? वो किसान कौन है जिनको कहा जाता है कि आपके ही मंत्री के बेटे ने उनको कुचल के मार दिया? वो किसान कौन है?
मैं देखिए ऐसा है कि गन्ना किसानों का सबसे पहला हमारे गन्ना किसान किसान हमारे भगवान के रूप है और भारतीय जनता पार्टी ने सीमा पे जवान और यहाँ पर किसान, इनको दोनों को भगवान के रूप में माना है और इन दोनों के लिए
भगवान एक साल तक सड़कों पर रहे, आपने कानून बनाए, फिर उनको वापस लेना पड़ा, आपने माफी भी मांगी, तो भगवान के साथ ऐसा सुलूक कौन करता है?
देखिए मैं मैं आपको बता रहा हूँ कि हमने किसानों के लिए बहुत कुछ किया है। अगर ये आप तीन कानूनों के बारे में बात कर रहे हैं तो ये इस
चलिए किसानों और कानूनों पर बाद में आएंगे, पहले विकास के बारे में बताइए। आप तीन पॉइंट में आपने क्या किया?
चलिए मैं विकास के बारे में बता रहा हूँ।
हाँ,
आप ही ने मुझसे कहा कि आप तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि सबसे पहली कैबिनेट में 316 करोड़ रुपए हम लोगों ने सैंक्शन किए, जो किसानों के पैसे बकाए थे उनको देने का काम किया। हमने पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर सारी सड़कें गड्ढा मुक्त करने का काम किया। हमने उत्तर प्रदेश के सारे गांवों में जहां पर बिजली आठ आठ घंटे भी नहीं आती थी, आज
दिल पर हाथ रख के कहिएगा नेताजी, सारी बातें स्पष्ट रूप से सच है, जनता बाद में काउंटर करके बताएगी क्या सच क्या गलत। ठीक है,
कहती है वही करती है। भारतीय जनता पार्टी जो कहती है वही करती है, इसके सिवा कुछ नहीं करती है।
दिल पर हाथ रखकर कहिए कि गड्ढा मुक्त हो गई सड़कें, गड्ढा मुक्त हो गई प्रदेश की सड़कें, लखनऊ की एक एक सड़क चमचमाती हुई है।
बिल्कुल बिल्कुल। आप काविन जी, मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो डेवलपमेंट का काम हुआ है, चाहे वो गड्ढा मुक्त सड़कें रही हो, चाहे वो पुराने ट्रांसफार्मर को बदलने का काम रहा हो, सोलह सोलह घंटे आज बिजली देहातों में मिल रही है। गरीबों को मुफ्त बिजली कनेक्शन मिल रहा है, गरीबों को मुफ्त में जो है राशन मिल रहा है, गरीबों को गैस सिलेंडर, चूल्हा, गरीबों को राशन, गरीबों को जो है स्वास्थ्य के लिए जो है दवाइयाँ, सारी चीज़ों की व्यवस्था भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने की है। और भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने एक सबसे बड़ा काम जो किया है वो भय मुक्त प्रदेश बनाने का काम किया है, जहां पर कोई दंगा ना हो, जहां पर कोई आतंक आताताई किसी प्रकार से किसी गरीब को सता न सके। इसलिए आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी ने भयमुक्त समाज को बनाने के लिए,
भयमुक्त समाज आपने बनाया, इसके साथ ही आपने दंगा शब्द का इस्तेमाल किया। दंगा किसके सरकार में होता था?
देखिए दंगा आपको पिछली बार पता ही होगा कि दंगा पहले कितने होते थे, किसी सरकारों में नहीं होते।
वो लोग कह रहे हैं कि आप करवाते थे।
नहीं नहीं, देखिए, ये ये कहने की बातें हैं, ये कहने की बातें हैं। हमारी सरकार में किसी प्रकार का कोई दंगा नहीं हुआ, किसी प्रकार का कोई भी, किसी प्रकार का कोई भी आदमी ये नहीं कह सकता है कि किसी आताताई ने किसी गरीब आदमी को सताने का काम किया हो।
अपराध मुक्त, अपराध मुक्त शासन देने का काम आपने किया है। मुख्य विपक्ष में आप हैं, इसलिए आपसे सवाल है, जो कुछ ये कह रहे हैं इस पर सीधे आप पर आरोप लगा दिया जाता है कि अपराध मुक्त बनाने का काम किया है इस शासन में, इस सरकार में। आपकी सरकार में कहा जाता है कि गुंडागर्दी चरम पर थी, माफियागिरी चरम पर थी, उससे निजात दिलाने का काम किया है इन्होंने।
देखिए, अगर हिस्ट्री पे जाइएगा भारतीय जनता पार्टी की, तो आज जो प्रधानमंत्री की कुर्सी पर विराजमान है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने भी सत्ता हथियाने के लिए दंगे कराए थे। सत्ता में आने के बाद कोई दंगा नहीं हुआ। जब क्लास के सबसे शैतान बच्चे को मॉनिटर बना दिया जाए तो फिर वहां पे शोर शराबा नहीं हो सकता। अभी इन्होंने नारा बताया कि सरहद पे जवान और यहाँ पे किसान, तो मैं यही कहना चाहूंगी कि सरहद पे तो ना आपके शासनकाल में तो ना सरहद पे जवान सुरक्षित रहा, पुलवामा इतना बड़ा हो गया, यहाँ पर किसान को रौंद करके गृह राज्य मंत्री का बेटा चला जाता है। आपकी इतनी हैसियत नहीं कि आप उस गृह राज्य मंत्री से, या तो आपकी हैसियत नहीं है या तो जनता की आप हैसियत नहीं समझते हैं कि आप उससे इस्तीफे की मांग कर लेते हैं। उसके बाद उत्तर लखनऊ, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में जहाँ कुछ महीनों बाद चुनाव है, यहाँ पर देश का गृह मंत्री आता है और अपने बगल में उस टेनी को खड़ा करके जनता को क्या बताने की कोशिश करता है, क्या जताने की कोशिश करता है कि साहब मैं तानाशाह हूं, हम तुमको रौंदेंगे भी, हम तुमको कुचलेंगे भी, हम तुमको मारेंगे भी, लेकिन उसी हत्यारे के बाप से इस्तीफा ना मांग के हम अपने बगल में खड़ा कर।
इनकी सरकार के चलते लखनऊ में क्या कुछ बदलना था जो नहीं बदला, या फिर क्या जो जो नहीं बदलना था वो बदल गया?
देखिए, पहली चीज तो जो ये महिला सुरक्षा की बात करते हैं, पूरा पूरा फेल्योर है। जो गड्ढा मुक्त की बात कर रहे थे, अभी मेरी गाड़ी दो जगह गड्ढे में जाते जाते बची।
दिल पर हाथ रखकर कह रहे थे कि हर जगह गड्ढा मुक्त कर दिया।
वो उनका दिल है, वो जाने, मैं उनके दिल में तो हूँ नहीं, लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहूंगी कि देश, उत्तर प्रदेश की जनता, देश की भी जनता और उत्तर प्रदेश की भी जनता इनके सारे गड्ढों का भी जवाब देगी, इनके सारे उन हथकंडों का भी जवाब देगी जो इन्होंने साढ़े चार साल पांच साल होने को आ रहे हैं, लोगों के अंदर भय का एक माहौल पैदा किया। और ये, ये कहते हैं कि भय मुक्त समाज हो गया। अरे आपने तो पुलिस को इस तरह इस्तेमाल कर लिया कि लोग जन, आपस में कम और पुलिस से ज्यादा खौफ खाने लगे।
ठीक है, आपस से कम और पुलिस से ज्यादा खौफ खाने लगे हैं। आपसे सवाल मेरा दरअसल ये रहेगा प्रसपा से कि जो लोग हैं वो काफी कंफ्यूजन की स्थिति में हैं, वो समझ नहीं पा रहे कि समाजवादी, आपके लोग भी समाजवादी हैं, इनके लोग भी समाजवादी हैं, लेकिन आप दोनों साथ में नहीं हैं, तो आप कहीं ना कहीं इनके ही तो वोट काट रहे हैं। अगर आप साथ में आते हैं, वो तो आपको ले नहीं रहे, आप तो लगातार कह रहे हैं कि हमको साथ लीजिए, वो नहीं ले रहे, गेट नहीं खोल रहे, दरवाजे नहीं खोल रहे हैं, तो आप कहाँ अपने आप को पा रहे हैं?
नहीं, साथ में है। कौन कह रहा?
आप कह रहे हैं, वो नहीं कह रहे हैं ना, वो नहीं मान रहे हैं।
ये भी कह रही है साथ में है।
आप साथ में हैं प्रसपा से?
देखिए, शुरू से ये बात बोली जा रही है, हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने कहा है पूरा सम्मान होगा और और ये शीर्ष नेतृत्व तय करेगा, इसके लिए बहुत जल्दबाजी करने।
सम्मान है, साथ में नहीं। ठीक है, उन्होंने जलेबी बना दी, उन्होंने कहा कि शीर्ष नेतृत्व तय करेगा, अभी ऐसा कुछ भी नहीं है।
ऐसे देखिए, ऐसे भी किसी भी प्रकरण में शीर्ष नेतृत्व ही तय करता है, लेकिन हम साथ थे और साथ हैं, ऊपर वाले ने चाहा साथ रह के ही चुनाव लड़ेंगे। और इस बार, पिछली बार भी जो समाजवादी सरकार थी, जिस तरह से आपने एक प्रोग्राम की शुरुआत की, आप पश्चिमी लखनऊ में बैठे हैं, पश्चिम और उत्तर विधानसभा के बॉर्डर पर बैठे हैं। एक वक्त था जब समाजवादी सरकार में इस जगह में एक रौनक, एक अलग सी एक चीज़ चमकती थी यहाँ पर, और आज आप देखिए आपके पीछे ही कूड़े का ढेर देखिए एकदम सामने है। एक बार कैमरा घुमा के देखिए, आप बता रहे गड्ढा मुक्त उत्तर प्रदेश हो गया, मैं तो कह रहा हूँ रोड मुक्त उत्तर प्रदेश हो गया है। कहीं रोड ही नहीं है, गड्ढे में गाड़ी चली जाए तो निकलना वहां से मुश्किल है। बारिश हुई, आपने जो भी रोड बनाई, गड्ढे में जो चले गए वो चले ही गए। जो स्थिति इस प्रदेश की, जैसे प्रदेश पूरा गड्ढे में जा रहा है सरकार के आने के बाद, वैसी ही उन रोडों की स्थिति।
ठीक है, जैसा फिरोजाबाद में आपने किया था कि समाजवादी पार्टी को हराने के लिए कहीं ना कहीं वर्चस्व के चलते आपने वहां पर अपना कैंडिडेट उतारा और जीते भी, ठीक है। तो ऐसे में आपको नहीं लगता कि अगर ये आपको साथ नहीं लेते हैं तो आप एक बार फिर इनको हराने की कोशिश करेंगे समाजवादी पार्टी को?
नहीं, हम तो देखिए, हम तो शुरू से, हमारे नेता और हम लोग तो शुरू से कह रहे हैं कि हम लोग साथ में मिलकर चुनाव लड़ेंगे।
आप कह रहे हैं, वो नहीं कह रहे हैं, ये समझाइए।
नहीं, वो भी कह रहे हैं, कल भी आप बयान देखिए, माननीय अखिलेश जी का कल का भी बयान है कि हम चाचा का सम्मान करेंगे। चाचा
सम्मान ही तो कर रहे हैं, पार्टी में क्यों नहीं ले रहे ऑफिशियल रूप से? हाँ,
हर चीज़ इतनी जल्दी नहीं होती, चुनाव थोड़ा करीब आने दिए, चुनाव करीब आने दिए और थोड़ा आपकी MAHAUL GARAM होने दिए, हम लोग और गर्मी बढ़ाएंगे।
तब तक वोटर जो है दरअसल वो नहीं समझ पा रहा कि वोट किस समाजवाद को दें, इस समाजवाद को दें या उस समाजवाद को दें, समस्या ये है।
इस विधानसभा के चुनाव में जो वोटर होता है वो भी मन अपना एक महीना डेढ़ महीना पहले बनाता है। हम भी उसी इंतजार में, हम भी, हमारे नेता भी पूरे उत्तर प्रदेश में हर जगह रथ चला के आए हैं, आपके नेता भी पूरे उत्तर प्रदेश में घूम रहे हैं, हम लोग भी पब्लिक की नब्ज टटोल रहे हैं। जो गुस्सा है, जो समर्थन मिल रहा है, वो भाजपा के विरुद्ध मिल रहा है।
ठीक है, कायम रजा खान साहब भी हमारे साथ हैं, बहुजन समाज पार्टी से हैं। अब आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। आप बहुजन समाज पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुजन समाज पार्टी के लिए कहा जा रहा है कि आप चार बार आपकी पार्टी सरकार में रही, लेकिन इसके बावजूद इस बार वो दमखम, वो मौजूदगी, वो कुछ दिख नहीं रहा है, नजर नहीं आ रहा, बड़ा शांत शांत सा माहौल है।
नमस्कार, मैं कायम रजा खान, बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी। दमखम तो हमारा 2007 में भी नहीं था और माननीय बहन जी ने, बहन जी मुख्यमंत्री बनी थी, तो दमखम बहन जी नहीं दिखाती, वो काम पे शांति से काम करती है।
शांति से काम करते हैं आप,
हमारी पार्टी बिल्कुल शांति से काम करती है, हाल हुल्लड़ हंगामा नहीं करती।
लेकिन सड़कों पर जैसे समाजवादी पार्टी सड़कों पर नजर आती है, प्रदर्शन कर रही है, इस बार तो कांग्रेस भी सड़कों पर नजर आ रही है, प्रदर्शन कर रही है, प्रसपा भी मैदान में है, रथ निकाल रही है, प्रदर्शन चल रहा है, हर मुद्दे पर लड़ाई लड़ रही है। आप कहाँ हैं? आप नजर नहीं आ रहे, लोग समझ नहीं पा रहा कि आप क्या हैं। आप लोग तो कह रहे हैं कि आप बीजेपी की तरफ भी थोड़ा सा नरमी रख रहे हैं।
बहुजन समाज पार्टी लाइन ऑर्डर की पार्टी है, कभी हुल्लड़ हंगामा नहीं करती है और वो शांतिपूर्वक काम अपना करती है। कैडर के कैडर अपना उनका काम करता है और हुल्लड़ हंगामा कहीं नहीं करता हमारी पार्टी।
ठीक है, एक जो हमारे कार्यक्रम की संरचना है, सबसे पहले नेताओं से एक एक कमेंट लेंगे, इसके बाद किसी को भी अगर कुछ कहना है, कोई सवाल है तो पूछ सकता है। कांग्रेस के लिए बात उठ रही है दरअसल ये कि कांग्रेस में प्रियंका गांधी आई, अच्छी बात है। इसके साथ ही साथ एक और चीज है पर्सनली जो मुझे लगता है कि कांग्रेस में प्रियंका गांधी सबसे ज्यादा भीड़ जुटाऊ नेता है, लेकिन लोग बाहर ये बातें कर रहे हैं कि कांग्रेस में प्रियंका गांधी मजबूती लाने का काम तो कर रही हैं, कार्यकर्ताओं में जोश भरने का काम तो कर रही हैं, लेकिन बहुत देर हो चुकी है। अब, अब तो चुनाव सर पर है, अब होने को कुछ नहीं बचा।
कोई देर नहीं हुई जब से प्रियंका गांधी जी उत्तर प्रदेश में हैं, लगातार उत्तर प्रदेश के एक एक मुद्दे पर, चाहे कोई प्रत्येक वर्ग, नौजवान, किसान, महिलाएं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सभी के लिए आवाज उठा रही हैं। आप मुझे बताइए ना कि जब इसी घंटाघर में सीए एनआरसी पर प्रदर्शन कर रही थी महिलाएं, कौन आवाज उठा रहा था? कहाँ थी समाजवादी पार्टी? कहाँ थी बहुजन समाज पार्टी? जब लखीमपुर में किसानों पर गाड़ी चढ़ाई गई तो आधी रात बरसात में कौन निकल कर गया था प्रियंका गांधी जी के अलावा, मुझे बताइए। दूसरे नेता तो एसी कमरों में बैठकर ट्वीट ट्वीट खेल रहे थे। सच्चाई ये है कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और भारतीय जनता पार्टी तीनों को उत्तर प्रदेश ने देखा। अब जब 2022 में वोट देने की बारी आएगी तो लोग ये सोचेंगे कि हमने समाजवादी पार्टी को आखिर हटाया था तो उसका क्या मतलब था जिसलिए हटाया था, आखिर वोट क्यों दें उन्हें।
तीन दशक पहले तो आप भी यहीं थे, आप ही, आपका ही बोला जाता था।
बहुजन मैं इसीलिए कह रहा हूं, मैं इसीलिए कह रहा हूं, बहुजन समाज पार्टी को वोट देने से पहले लोग सोचेंगे कि आखिर वो भ्रष्टाचार, एनआरएचएम का पैसा जो कांग्रेस पार्टी केंद्र से भेज रही थी, उसे तो बहुजन समाज पार्टी ने अपनी जेब भरने का काम किया।
हाँ
समाजवादी पार्टी के नेता आज तक जेल में बंद हैं, तो कम से कम पहले वो अपने नेताओं को छुड़ा लें। लखीमपुर में जिस बेटी की साड़ी खींची गई समाजवादी पार्टी की कार्यकर्ता, जो बाद में कांग्रेस की कार्यकर्ता बनी, जब अपने कार्यकर्ताओं को नहीं बचा पाते वो प्रदेश को क्या संभालेंगे।
ठीक है, आपकी बातों से दरअसल ऐसा लग रहा है कि आप बीजेपी से कम लड़ रहे हैं, आपस में ज्यादा लड़ रहे हैं और आपस में लड़के एक दूसरे के वोट को काट पीट के अलग कर देंगे।
देखिए, आपस का मतलब ये है कि BJP, Samajwadi party, Bahujan Samaj party. मुझे आप बताओ, मुलायम सिंह यादव कहते हैं कि मैं प्रार्थना करता हूं कि नरेंद्र मोदी दोबारा प्रधानमंत्री बने। मुझे बताइए आपस कौन है? बहुजन समाज पार्टी हमेशा बीजेपी के साथ खड़ी नजर आती है। हाथरस में जब दलित बेटी को ढाई बजे रात को जलाया गया, कहां थी बहुजन समाज पार्टी? प्रयागराज में एक चार दलित लोगों की हत्या हो गई, न सपा नजर आई न बहुजन समाज पार्टी। सिर्फ सामाजिक, सिर्फ
पिछले चुनावों में क्या हो गया था? पिछले चुनावों में समाजवादी पार्टी के साथ क्या आपको लगा?
सामाजिक न्याय और पिछड़ा वर्ग की हितैषी बनने वाले, ढोंग करने वाले बहुजन सपा और सपा को जान चुके हैं प्रदेश के लोग।
ये कह रहे हैं ढोंगी पार्टी है, बिल्कुल आप पर आ रहा हूं, आपसे तो माफी मांगने के लिए कह रहे हैं, बिल्कुल आप माफी भी मांगिएगा, लेकिन उससे पहले, लेकिन उससे पहले ढोंगी पार्टी की बात करें, कह रहे हैं ढोंगी पार्टी है, समाजवादी पार्टी पर तमाम आरोप लगा दिए इन्होंने।
भाई मुझे एक सवाल का जवाब दे दो, नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाने वाले कभी प्रदेश के हितैषी हो सकते हैं क्या?
और एक चीज और इन्होंने कही, इन्होंने कहा कि मोदी को प्रधानमंत्री आप बनवाने थे आप।
देखिए, कांग्रेस का मसला ये है कि ये एक ऐसी नाव है जिसपे जो भी सवार हुआ तो इनका वही है कि हम तो डूबेंगे सनम तुमको भी ले डूबेंगे। यही वजह है कि 2017 से सबक लेते हुए हमारी पार्टी ने ये फैसला किया कि हम छोटे दलों से गठबंधन करेंगे। बाकी इनके इल्जामात, अगर ये किसी की शिष्टाचार मुलाकात को, शिष्टाचार उद्घोषण को अगर ये किसी सांप्रदायिक रूप देते हैं तो ये इनकी जहनी तौर पर बीमारी है। एक चीज। दूसरी चीज मैं मैं दूसरी मैं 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 भी तो मैं आपसे यही इसका जवाब मुझसे मत लीजिए। 2022 में जनता देगी। 2017 में वो गलती जो हमने की थी आपको साथ लेकर के, आपकी नाव डूबी, हम भी डूबे साथ में उसमें। लेकिन मैं ये कहूंगी, जहां तक सड़कों पे रहने की बात कर रहे हैं आप, प्रियंका गांधी प्रियंका गांधी कर रहे हैं आप, महिलाओं की बात कर रहे हैं, हमारे कार्यकर्ताओं की बात कर रहे हैं, महिला कार्यकर्ता का, आपकी तो एक पुश्तैनी कांग्रेसी, जो पुश्तैनी उनका पूरा खानदान कांग्रेस में चला आ रहा था, वो इल्जाम लगाते हुए गए हैं कि कांग्रेस में कुछ बचा नहीं है और कांग्रेस में सम्मान नहीं है महिलाओं का।
अदिति सिंह की बात कर रहे हैं आप,
उसके बाद भी जी मैं रायबरेली की सदर विधायक की बात कर रही हूँ और वो कहती हुई चली गई।
बीजेपी को क्यों चुना उन्होंने फिर?
रीटा बहुगुणा जोशी के साथ क्या हुआ था? देखिए, ये अपना संवैधानिक अधिकार है, आप किसी भी दल को चुन सकते हैं, लेकिन आप किन मुद्दों को लेके ऊपर आते हैं। और जिस घंटाघर की आप बात कर रहे थे, शायद आपके ज्ञान में कमी है कि घंटाघर जो यहाँ प्रोटेस्ट था उसमें महिलाओं के साथ किस तरीके से हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने हमारा जो सराहना की, हमें हमें समर्थन दिया। समर्थन इस बात का कि देश की महिलाओं के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए था। यहाँ पर जब हम बैठे थे और योगी आदित्यनाथ जी ने जिस तरीके का बयान दिया था कि महिलाओं को चौराहों पर बैठा दिया गया था, तो यही समाजवादी थी। और मैं एक बात बहुत जिम्मेदारी से कहना चाहती हूँ यहाँ पे कि घंटा घर, जब मैंने जब पार्टी ज्वाइन की है तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने फौरन ये बात बोली कि जो भी फर्जी मुकदमे हुए हैं सीएनआरसी के दौरान वो वापस लिए जाएंगे। तो हम करने में, कहने में नहीं, हम करने में यकीन रखते हैं। और यही वजह है कि कांग्रेस अपनी जमीन यहाँ से खो चुकी है, क्योंकि इसकी करनी और कथनी में बहुत बड़ा फर्क रहा है।
ठीक है, अगर
नहीं, मैं जो कह रहा हूँ, भाई साहब कह रहे हैं साढ़े सात सौ, मैं तो कह रहा हूँ पाँच सौ रखिए या तीन सौ रखिए, तीन सौ किसान मरा। If do you not ask, अगर शक हो किसी को तो बताए।
ठीक है, देखिए आंकड़ों की बात नहीं, एक किसान की भी अगर मौत होती है आपके बनाए हुए किसी कानून की वजह से, आप उसको बाद में माफी मांगकर कैसे वापस ले सकते हैं? या तो लोग कह रहे हैं कि आपकी नीयत में ही दरअसल खराबी थी।
देखिए, हमारी नीयत बहुत साफ है और ये बात सारे किसान जानते भी हैं। कुछ किसान ऐसे भाई थे जो नहीं समझ पाए और उनको हम लोग समझा नहीं पाए, इसका हमें खेद है। लेकिन
खेत का क्या करें आपका, खेत का क्या करें, खेत का क्या करें? जो किसानों की मौत हो गई, जो परिवार बर्बाद हो गए, सर्दी में, बारिश में, गर्मी में जो किसान सड़कों पर बैठे रहे, इस खेत का क्या करें?
मेरी बात खत्म नहीं हुई है भाई साहब। इस बात का बहुत दुख है कि हम अपनी बात को समझा नहीं पाए।
इस दुख का क्या करें, इस खेत का क्या करें? जो किसानों की मौत हुई उन पर बोलिए।
किसान भाइयों के लिए ही ये कानून ला करके खड़ा किया था, ये किसानों के हित के लिए कानून था, लेकिन हम समझा नहीं पाए। हम लोगों ने, हमारी सरकार ने किसानों के लिए सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा अच्छे काम किए। इसके पहले किसी
लोग कह रहे हैं कि आप डर गए, क्योंकि लोग कह रहे हैं कि आप डर गए, आपको लगा कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में आप हार सकते हैं। लोग कह रहे हैं कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में आप हार सकते हैं, इसलिए लोग कह रहे हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आप हार सकते हैं, इसलिए आपने किस कानूनों को वापस लिया। आप पश्चिम उत्तर प्रदेश में हार सकते थे, आपको डर लग रहा था, इसलिए आपने कृषि कानूनों को वापस लिया।
जी। देखिए, वापस वापस लेने का कोई प्रश्न नहीं है। हमने अपने भोले भाले किसानों को हम समझा नहीं पाए और इसलिए हमने वो जो है कानून वापस लेने का काम किया है, उसे घबरा के नहीं लिया है।
ये बड़ी दिलचस्प चीज है, बड़ी दिलचस्प चीज है कि नेताजी ने एक दिन एक कानून बनाया, फिर एक दिन उठे और बोले कि कानून ठीक नहीं है, चलो वापस ले लेते हैं, जो नुकसान हुआ वो खेत के द्वारा बटाया जाएगा। हाँ हाँ,
सीधे तौर पे बीजेपी के लोग अडानी अंबानी के दलाल हैं। ये किसानों के लिए कानून नहीं था, ये कानून सिर्फ अडानी अंबानी के लिए था। किसानों के लिए कानून जो बनना उसके लिए किसान अभी भी प्रदर्शन कर रहा है। एमएसपी पर किसान का कानून बनना चाहिए, वो कानून ये नहीं बनाएंगे और अडानी अंबानी की दलाली करने के लिए कानून बनाते हैं। ये पुराने दलाल हैं, अंग्रेजों की दलाली करते थे, अब अडानी अंबानी की दलाली करते हैं। ये ये सच्चाई है इनकी।
चलिए ठीक है, तो आप अपने हिसाब से अपने अपने आरोप तय कर रहे हैं। बहुजन समाज पार्टी, देखिए दलितों की हत्या हुई है, उसको लेकर उनका कहना है कि बीजेपी जो है वो अब समाजवादी पार्टी की तरह ही काम कर रही है और ये दलित विरोधी है। इस पर क्या कह रही है आप?
वो तो हकीकत है, दलित विरोधी तो है ही है पार्टी। आप देखिए दलित समाज को कहाँ रेप किया जा रहा है, जिंदा जलाया जा रहा है, तो हमारी ये जो बीजेपी पार्टी है दलित विरोधी है।
बीजेपी दलित विरोधी भी है, आप किन किन के विरोधी हैं? वो कह रहे हैं कि किसान विरोधी है, बहुजन समाज पार्टी कह रही है दलित विरोधी है। हाँ, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल आपके पास रहा हूँ। ठीक है ठीक है ठीक है, आप ये बता दीजिए कि वो कह रहे हैं कि आप किसान विरोधी भी हैं, वो कह रहे हैं आप दलित विरोधी भी हैं, आप किस किस के विरोधी हैं?
देखिए, हम लोग जो है, हम लोग किसान विरोधी भी नहीं है, दलित विरोधी भी नहीं है। ना दलित भाई ये जानते हैं, दलित भाई भी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी हमारी हितैषी है और किसान भाई भी जानते हैं। इसमें जो बीच के बिचौलिए हैं उनको ये बात पसंद नहीं आती।
कौन है बीच के बिचौलिए?
वो दलाल किसान नहीं, और जो हमारे मासूम किसान हैं वो नहीं जान पाए। हमने उनकी खुशी के लिए ये कानून वापस लिया है, लेकिन उससे घबरा के नहीं लिया है। हमारे किसान हमारे भगवान के रूप हैं, हम उनकी भलाई के लिए, उनकी भलाई के लिए एक मिनट भाई साहब आप जवाब देने दीजिए। हम उनकी खुशी, हमने उनकी खुशी के लिए ये कानून वापस लिया है, लेकिन उनकी भलाई के लिए हमेशा लगी रहेगी हमारी सरकार।
आप जवाब सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए, फिर आपके पास है।
और रही बात अडानी और अंबानी की, हमारे मित्र कह रहे थे कि हम उनके दलाल हैं, तो मैं उनसे कहना चाहता हूं कि यंग इंडिया कंपनी और ये जितनी कंपनियां हैं जो स्विट्जरलैंड में पैसे जमा होते थे घोटाले हो करके, वो पैसे किसके जमाने
ठीक है ठीक है ठीक है, वापस सोमैया राणा जी, ठीक है ठीक है ठीक है, सोमैया राणा जी यहाँ पर, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है,
किसकी सरकार में ये दलाली करके पैसा जमा करते थे, क्या ये बताएं?
सोमैया राणा जी आपसे एक सीधा सवाल कर रही है, एक सीधा सवाल करें। हाँ
अंबानी भागे भागे घूम रहे हैं, हमारी सरकार में भागे भागे घूम रहे हैं।
सोमैया राणा जी, सोमैया राणा जी आपसे ये कह रही है कि कृषि कानून आपको लगा कि आप लोगों को समझा नहीं पाए और लोग विरोध करते रहे, तो ऐसे में ये समझाइएगा कि सीए का भी काफी विरोध हो रहा है, तो आने वाले समय में क्या इसको वापस लेंगे आप? बिल्कुल इसको
जब तक चुनाव में थोड़ी देरी थी, दूर थे, तब तक यही किसान खालिस्तानी और पाकिस्तानी थे। उसके बाद ये चुनाव और मर रहे थे, तब आपको नहीं, आपने अपना कानून वापस लिया। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि चुनाव आते ही आपको ये लगा कि अब ये किसान नहीं मान रहे हैं तो हम वापस ले ले?
ठीक है, आपके सवाल का जवाब लूंगा, आपके सवाल का जवाब लूंगा, लेकिन आप जब सत्ता में थे तो एक दो तीन पॉइंट बताइएगा मुझको, एक दो तीन ये बताइएगा कि आपने किसानों के लिए वो क्या काम किए।
बिल्कुल, किसान विकास पत्र जारी हुआ था जिससे कम से कम एक करोड़ के ऊपर किसान लाभान्वित हुआ। उसके अलावा हमारी नई परियोजना ये है कि जितने किसान शहीद हुए हैं उनको शहीद सम्मान राशि मिलेगी। तो समाजवादी हमेशा से हर तबके, हर जात, हर धर्म के लोगों को साथ लेकर के चला है, लेकिन इन्होंने सरहद के जवानों से लेके और यहाँ के किसानों तक को मरवाने में, उनके ऊपर उत्पीड़न करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है और ये जनता जवाब देने को तैयार।
ठीक है, जनता जवाब देगी और इस सवाल का भी जवाब आपसे लेंगे, लेकिन उससे पहले कांग्रेस पर आएंगे। आप एक करोड़ लोगों को शामिल करने की बात कर रहे हैं अपनी पार्टी में, जो सदस्यता अभियान आप शुरू कर रहे हैं उसको लेकर लोग ये कह रहे हैं कि आप दलितों को कहीं ना कहीं साधने की भी कोशिश कर रहे हैं, तो इस पर क्या कह रहे हैं?
कांग्रेस पार्टी सभी वर्गों, सभी धर्मों को लेकर चलती है। आप देखिए, हमारी आखिरी सरकार उन्नीस सौ नवासी तक थी। उत्तर प्रदेश में सिर्फ अगर एक काम हुआ, विकास मिला और रोजगार मिला लोगों को। उसके बाद क्या हुआ? दंगे हुए, धर्म और जाति की राजनीति हुई। सवाल पूछिए, समाजवादी पार्टी के ऊपर सवाल है।
में सबसे बड़े दंगे का अगर किसी पर दाग है तो वो कांग्रेस पार्टी है। आप भागलपुर नहीं पूछ आप मेरठ में जाति को नहीं इग्नोर कर और आप
समाजवादी पार्टी की सरकार थी और भाजपा के गुंडे दंगे कर रहे थे। इनका लॉ एंड ऑर्डर कहाँ था? इनकी पुलिस कहाँ थी? हजारों बेगुनाह हिंदू और मुसलमान मारे गए समाजवादी पार्टी की सरकार में। कांग्रेस पार्टी ने वादा किया है।
ठीक है, ठीक है, कुछ कह रहे हैं आप, बताइए। हाँ,
तो भाजपा दोनों एक ही हैं। जब बाबरी मस्जिद का जो है उन्हीं ने ताला खुलवाया था, उस वो रा, राजीव हाँ राजीव गांधी ने ही ताला खुलवाया था और कांग्रेसी ने ही पाला है भाजपा को उन्नीस सौ बयासी।
उस दौरान भी मुसलमान बहुत मारा गया था।
एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, बीजेपी और कांग्रेस।
पहले एक ही सिक्के दो बार नाइनटी एट
उत्तर प्रदेश में किसे विकल्प मान रहे हैं आप?
समाजवादी।
समाजवादी पार्टी विकल्प है। और प्रसपा के लिए क्या कह रहे हैं आप? प्रसपा के लिए
प्रसपा जो है बहुत जल्द जो है समाजवादी में जो है गठबंधन हो जाए।
नहीं, नहीं ठीक है, अगर गठबंधन नहीं होता है, गठबंधन नहीं होता है तब क्या समझ रहे हैं?
गठबंधन गठबंधन की पूरी उम्मीद है, ऐसी हम लोग कह ही नहीं सकते हैं अभी।
नहीं, नहीं, अगर नहीं होता है तो आप बताइए, एक समाजवादी होने के नाते आप बताइए कि अगर गठबंधन नहीं होता है तो आप कहाँ हैं?
इसके लिए हम कोई जवाब नहीं दे सकते। गठबंधन होगा क्योंकि गठबंधन अंदर से चल रहा है।
कंफ्यूज नहीं है बिल्कुल भी आप?
नहीं, नहीं, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं हम लोग,
अगर गठबंधन नहीं भी होता है तो समाजवादी पार्टी को ही सीधे वोट देंगे, प्रसपा को तो नहीं देंगे चुपचाप।
बिल्कुल समाज नहीं नहीं समाजवादी ही आ रही है।
आप ये बताइए, आप असली समाजवादी हैं?
आइए बताते हैं, आइए बताते हैं। पिताजी से आप पूछेंगे, भाई पिता पहले आए तो पिता पहले हुआ ना, पुत्र बाद में हुआ। अखिलेश जी बाद में आए इसलिए बाद में समाजवादी हैं, शिवपाल जी पहले के हैं वो पहले के समाजवादी हैं, नेताजी उनसे बड़े छोटे की बात ही नहीं, बड़े छोटे की कौन सी बात है इसमें, वो भी समाजवादी हैं, हम भी समाजवादी हैं।
आप बड़े समाजवादी हैं।
वो भी समाजवादी रथ लेके चल रहे हैं, हम भी समाजवादी रथ लेके चल रहे हैं, वो भी समाजवादी रथ के पैरों।
आप अगर, ठीक है, आप अगर लोगों से अपील करेंगे वोट देने की कि आपको वोट दिया जाए, तो आप कौन से समाजवादी?
देखिए सब समझदार है, इसमें किसी से भी आप पूछिए सबको मालूम है किसको वोट
हम्म, वो तो सीधे कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी है इसलिए उसको वोट दे देंगे।
वो सबको मालूम है। प्रगतिशील, हम लोग प्रगतिशील हैं।
आप प्रगतिशील है तो आप प्रगतिशील की तरफ क्यों नहीं जा रहे हैं? प्रगतिशील
नाम जुड़ा है, समाजवादी का नाम जुड़ा है। आप ये तो देखिए, आप उसका नाम देखिए पूरा।
नहीं, वो कह रहे हैं कि हम प्रगतिशील हैं तो उस पर भी आप जा सकते हैं।
बहुजन देखिए, हो कुछ भी जाए छोटे भाई, प्रदेश के अंदर अगर कहीं अमन और चैन की पार्टी है, उसी का नाम बहुजन समाज पार्टी है। और बेहतरीन चलाने का मामला एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार चार बार बहन कुमारी मायावती।
बड़ी अच्छी बात बोली इन्होंने, कहा कि मायावती जी की सरकार जो है वो अमन चैन शांति की सरकार देती है। आप चार बार सरकार में भी रहे हैं, लेकिन इस बार आप कहीं नजर क्यों नहीं आ रहे, सड़कों पर क्यों नहीं आ रहे? आपको डर लगता है बीजेपी से?
हमारी पार्टी 2007 में जब सरकार बनाई थी तब भी तो कहीं नज़र में नहीं थी, कहीं नज़र में थी बताइए आप।
नहीं, देखिए ऐसा होता है, ऐसा होता है। मैं थोड़ा सा सवाल अपना समझाने की कोशिश करता हूं। लखीमपुर खीरी में अगर कोई कांड होता है, कोई घटना होती है जो एक बड़ा मुद्दा है, तो ऐसे में कांग्रेस सबसे पहले पहुंचती है, सपा पहुंचती है, सब पहुंचते हैं, छोटी छोटी पार्टियां पहुंचती है, आरएलडी भी पहुंचती है। आप, आपकी पार्टी बहुत देर में पहुंचती है। कहीं भी कोई घटना होती है, आगरा की घटना हुई, जौनपुर की घटना हुई, कासगंज की घटना हुई, आप नजर नहीं आ रहे कहीं भी, आप सड़क पर नहीं आ रहे। सपा वाले कह रहे हैं कि आप डर रहे हैं बीजेपी से।
हमारी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा जी रात में निकले थे, लेकिन उनको नज़रबंद कर दिया गया रात में। दूसरे दिन वो गए भी वहाँ पे, तो गए।
सतीश चंद्र मिश्रा जी तो ज्यादा नजर आ रहे हैं ब्राह्मण सम्मेलन करवाने में, ब्राह्मणों को साधने की कोशिश कर रहे हैं लगातार।
हमारा हमारे साथ में आ रहा, इसी इसी, इसी वजह से हमारी सरकार बनने जा रही दो हज़ार बारह, दो हज़ार बाईस में।
ठीक है, ब्राह्मण आपके साथ है, इस वजह से आपकी सरकार बनने जा रही है। ब्राह्मणों की नाखुशी भी कुछ समझ में आ रही है आपको?
देखिए, ब्राह्मणों की कोई नाखुशी नहीं है, बस ये तो एक, एक आडंबर बना हुआ है कि ब्राह्मण नाराज है, ब्राह्मण नाराज है। भारतीय जनता पार्टी ने सबका साथ सबका विकास किया है और कोई जातवाद कोई मजहबवाद नहीं किया है और पार्टी के डेवलपमेंट, उत्तर प्रदेश के डेवलपमेंट के लिए बराबर लगी रही है। मैं कहना चाहता हूं कि समाजवादी की पार्टी की सरकार रही, अभी बहन जी बता रही थी सोमैया राणा जी, कि किसानों के लिए हम अखिलेश यादव की सरकार ने बहुत किया। मैं कहना चाहता हूं कि 400 करोड़ रुपए सूखा राहत के लिए 400 करोड़ रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट ने दिए थे और किसानों के इन्होंने 10 रुपए का चेक देने का काम किया, किसी को 100 रुपए का चेक देने का काम किया और वो पूरा पैसा अकाउंट में पीएलए में इकट्ठा रहा। लेकिन सूखे से राहत देने के लिए एक भी पैसा देने का काम नहीं किया था समाजवादी पार्टी की सरकार ने।
आपने समाजवादी पार्टी का जिक्र किया और सोमैया राणा जी का जिक्र किया, वो कह रहे हैं कि आपका काम सिर्फ इतना है कि फीता काटते हैं, काम तो सारे उनके हैं, आपने फीता काटने का काम किया है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के लिए भी यही कहा जा रहा है।
और उसका उद्घाटन भी करते हैं, फीता भी काटते हैं, उद्घाटन भी करते हैं। मुझे याद है आजमगढ़ में एक बयालीस साल पहले एक पुल माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने उसका शिलान्यास किया था, आज तक वो ऐसे खड़ा हुआ है, आज तक ऐसे खड़ा हुआ है, उसमें कोई काम नहीं हुआ।
देखिए मैं बताता हूं आपको, दरअसल एक मिनट, एक मिनट, पीछे से मत बोलिए, एक मिनट सुनिए जरा। देखिए ऐसा है, ऐसा है दरअसल, ऐसा है दरअसल कि चाइना ने, चाइना की जो सरकार है उसने एक ट्वीट किया है। उस ट्वीट में उन्होंने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी जो बीजेपी की, जो बीजेपी है सरकार में है और इंडिया में, भारत में, वो लोग वहां की एक तस्वीर एयरपोर्ट की उसका इस्तेमाल कर रहे हैं अपने द्वारा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जेवर एयरपोर्ट है, जबकि वो एयरपोर्ट जो दिखा रहे हैं वो चाइना का कोई एयरपोर्ट है। तो आप इस तरीके के ये बार बार फोटो क्यों करते हैं? इससे पहले भी आपने कोलकाता के माँ जो हाईवे है उसकी फोटो का इस्तेमाल किया, तो दूसरी कोई तस्वीरों का इस्तेमाल क्यों करते हैं आप?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी दूसरों की तस्वीरों का, दूसरों के काम का कोई इस्तेमाल नहीं करती।
ठीक है, इस पर आप कहिएगा। हाँ
अरे तेलंगाना का बांध, कलकत्ता का ब्रिज, उसके अलावा चाइना का एयरपोर्ट। अरे आपके पास, आप, अरे योगी आदित्यनाथ जी के पास अपना माल है। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने हमारे इतना काम करा दिया है।
ठीक है, लेकिन आपने काम तो करा दिया, लेकिन वो कह रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि पूर्वांचल एक्सप्रेस वे उन्होंने दे दिया, तो उन्होंने यहाँ पर इस क्षेत्र को साध लिया, जेवर दे दिया तो पश्चिम को साध लिया।
ये लाइए, दिसंबर
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, आपस में बात मत करिए, जब माइक आएगा तब बोलिएगा, ऐसे आवाज आपकी रिकॉर्ड नहीं हो रही है। ठीक है, आप बोलिए। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सवाल ले रहा हूँ, एक मिनट, एक मिनट, सवाल ले रहा हूँ आपसे। ये जानना चाह रहा था, ये कह रहे हैं कि हमने पूर्वांचल को साथ दिया, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे देकर और जेवर एयरपोर्ट देकर पश्चिम को साथ लिया, विकास की बयार बहा दी।
दिसंबर 2016 में माननीय नेताजी मुलायम सिंह यादव जी के वहां पे उपस्थित उस उपस्थिति में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन होता है समाजवादी काल में, ठीक है। और उसको आके आप फीते का फीता काटते हो, एमओयू का एमओयू करते हो, उद्घाटन का उद्घाटन, ये इनकी रणनीति है। उसके बाद जब इन्होंने साढ़े चार साल तक कुछ नहीं किया, इनके पास विकास नाम की कोई ऐसी उपलब्धि नहीं थी, उसके बाद आके आपने एक ऐसी चीज को जनता के सामने डाला कि ये मेरा विकास है, और इत्तेफाक से उसकी भी जो फीता कटा था वो समाजवादी काल में कटा था।
ठीक है, एक चीज, एक चीज समझाएगा, एक चीज समझाएगा, कंस्ट्रक्शन कब हुआ, कंस्ट्रक्शन को समझाएगा। फीता काटना अलग है, शिलान्यास अलग चीज है, कंस्ट्रक्शन किस सरकार में हुआ?
मैं बता रही हूँ, पेड़ की आप कल्पना तब तक नहीं कर सकते हैं जब तक बीज नहीं बोएंगे। तो बीज का अपना एक महत्व है जो समाजवादी पार्टी बो के गया था, और ये पेड़ बड़ा उसी बीज के कारण
ठीक है, उत्तर प्रदेश में एक चीज बड़ी दिलचस्प है कि उत्तर प्रदेश में हर सरकार के पास एक एक्सप्रेसवे जरूर है गिनाने के लिए। आपके पास यमुना एक्सप्रेसवे है, आपके पास पूर्वांचल है, आप तो आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे,
है। हमारे पास मेट्रो रेल भी, भी है, हमारे पास दस नब्बे भी है, हमारे पास डायल हंड्रेड भी है, हमारे पास कन्या विद्याधन भी है, हमारे पास लैपटॉप वितरण भी है, हमारे पास महिला सुरक्षा के लिए भी।
लेकिन उन्होंने सौ को तो एक सौ बारह कर दिया।
अब मैंने बताया, नाम बदलना, दाम बदलना, काम बदलना बीजेपी की रणनीति है।
ठीक है, नाम बदलना, दाम बदलना, काम बदलना बीजेपी की रणनीति है। वो कह रही है कि जितने भी काम दिख रहे हैं लखनऊ से होते हुए पूरे उत्तर प्रदेश में, वो सब तो दरअसल उनके हैं। आपने नाम बदल दिया, काम बदल दिया, दाम बदल दिया, फीता काट के सब सारा क्रेडिट खुद ले लिया।
देखिए, ऐसा है कि आप चाहे सपा हो चाहे बसपा हो, ये खाली बातों के बतासे फोड़ते हैं, काम नहीं करते हैं। मैं छोटी सी बात बता दूं, अभी आप चौक में, आप, आप चौक से यहाँ तक ये जो पुल बना हुआ है, आप देख लीजिए, ये पुल बना हुआ है। मेरे भाई, मेरे भाई सुन लो, अरे बात तो सुन लो। ये जो पुल बना हुआ है,
नहीं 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 नहीं, एक जवाब लीजिए, जवाब लीजिए, जवाब लीजिए, जवाब लीजिए। हाँ,
बना हुआ है, यहाँ पे सैकड़ों मेडिकल कॉलेज में जाने के लिए रास्ते में जाम में फंस जाते थे और मर जाते थे। ये आज तक पुल नहीं बना। ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार में ये माननीय राजनाथ सिंह जी के द्वारा ये पुल बनाया गया है। हम लोग डेवलपमेंट करते हैं, हम जनता की तकलीफों को समझते हैं, हम उनके, उनकी तकलीफ, हम,
बहुत देर से सोच रहा था बीजेपी के, बहुत देर से सोच रहा था कि बीजेपी के नेता ये बात कब कहेंगे कि हम जनता की तकलीफ को समझते हैं। आप जनता की तकलीफ को समझते हैं, दुख को समझते हैं, दर्द को समझते हैं, ठीक है, आप सब समझते हैं, तो आप फिर महंगाई को क्यों नहीं समझते? आप बेरोजगारी को क्यों नहीं समझते? आप जो जनता त्राही त्राही कर रही है उस चीज को क्यों नहीं समझते? ठीक है,
मैं सवाल पूछता हूँ, ये बताइए, ये
मैंने एक सवाल कर दिया तो आप मुझी पर सवाल करेंगे। हाँ,
सुनिए, नहीं मेरा, मेरा हक है, मैं जब जवाब दे रहा हूँ तो मुझे सवाल, जब, सवाल करने का भी हक है। मैं पूछना चाहता हूँ कि आप ये
अब नेताजी जलेबी बनाएंगे, जलेबी।
नहीं, जलेबी नहीं, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अफ्तार इंडिया कंपनी किस जमाने में बंद हुई थी? ये विक्रम कॉटन मिल किस जमाने में बंद हुई थी? स्कूटर इंडिया किस जमाने में बंद हुई थी? ये, ये गोरखपुर फर्टिलाइजर कंपनी किस जमाने में बंद हुई?
महंगाई, बेरोजगारी सब नेहरू ने रखी थी, इन्होंने कुछ नहीं किया, यही है ना जवाब?
सारी सरकारें सपा और कांग्रेस की रही है, जिसमें तीन तीन चार चार हजार लोग बेरोजगार हुए, किसी ने जवाब नहीं दिया।
ठीक है, ठीक है, सुनिए सुनिए, आपका बेरोजगारी पर यह जवाब है कि सपा की सरकार में और कांग्रेस की सपा सरकार में जो बेरोजगार थे वही बेरोजगार है। आप रोजगार नहीं दे पाए, आप रोजगार नहीं दे पाए, आप रोजगार नहीं दे पाए, आप रोजगार नहीं दे पाए।
कॉटन मिल कंपनियां सारे हुए, और आज वही बेरोजगारी की बात कर रहे हैं, उन्होंने ही बेरोजगार किया।
अच्छा, उन्होंने बेरोजगार किया, आप रोजगार क्यों नहीं दे पाए?
आज
ठीक है, एक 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 सेकंड, बड़ा मासूम सा सवाल। देखिए, रुकिए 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 रुकिए, नेताजी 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 नेताजी, बड़ा ही, रुकिए एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट नेताजी, बड़ा ही मासूम सा सवाल है। आप कह रहे हैं कि सपा के काल में और कांग्रेस के काल में और बसपा के काल में लोग बेरोजगार हुए, आप आए, लोगों ने आपको वोट तो इसलिए दिया कि आप कुछ बदलाव करिए, बेरोजगार थे तो उनको रोजगार आप नहीं दे पाए, आप सक्षम नहीं है।
हमने दिया, हमने चार लाख से लोगों को, ज्यादा लोगों को नौकरी दी।
चार लाख लोगों को आपने नौकरी दी, इसको डाटा रिलीज करिए, ट्रांसपेरेंट करिए, नाम बताइए, नियुक्ति बताइए, नंबर बताइए। हाँ,
दुकानदार, गरीब, खोमचे वाले सब लोगों को सहायता देने का काम किया ताकि वो अपना रोजगार बढ़ाएं और आगे तरक्की करें। सबको दस दस हजार रुपए देने का काम किया गया। हमने हर क्षेत्र में काम किया है, रोजगार के क्षेत्र में बहुत शिद्दत के साथ काम किया है।
आपने लोग कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं, आप कह रहे हैं, ठीक है, आप कह रहे हैं आपने, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैं बिल्कुल बिल्कुल आप पर आ रहा हूं। आपने कहा कि हमने दस दस हजार रुपए देने का काम किया, लोग कह रहे हैं कि दरअसल आपने दस दस हजार रुपए का बोझ बढ़ा दिया है महंगाई बढ़ाकर,
नहीं, कोई बोझ नहीं बढ़ाया। हाँ, बीच में महंगाई बढ़ी है, वो सब जानते हैं किस वजह से बढ़ी है। और आज, आज जो है पेट्रोल के दाम भी कम हो रहे हैं, पेट्रोल के दाम भी कम हुए, सब हुए। और जो क्रूड ऑयल है, हमने जो हमारे जो क्रूड ऑयल के जो भंडार हैं उसको तेल सस्ता करने के लिए जो भंडार है उनको खोलने का काम हमारी सरकार कर रही है और सस्ता हम करेंगे,
और सस्ता करेंगे क्योंकि चुनाव नजदीक है इसलिए करेंगे।
बिल्कुल करेंगे। चुनाव की बात नहीं, चुनाव तो हमेशा होते रहते हैं।
ठीक है, चुनाव हमेशा होते रहते हैं, आप करेंगे, ठीक है। अपना नाम बताइएगा पहले।
नीतीश कुमार।
हाँ, क्या कह रहे थे आप?
सर ये दो रोजगार, दो लाख करोड़ रोजगार कब देंगे?
दो करोड़ रोजगार कब देंगे? देखिए सीधा और सटीक और बड़ा शानदार सवाल, दो करोड़ रोजगार कब देंगे? देखिए वो वाली बातें मत करिएगा कि ठीक है आप स्टॉल लगा लीजिए, आप दुकान खोल लीजिए, पकौड़ा तल लीजिए, ये सब बातें नहीं।
देखिए ऐसा है,
आप ये बताइए, बड़ा सीधा स्पष्ट और सटीक सवाल है, दो करोड़ रोजगार का आपने वादा किया था, कब देंगे?
देखिए हमारी सरकार बराबर रोजगार की दिशा में काम कर रही है। प्रतिदिन राष्ट्रीय राजमार्ग दो किलोमीटर बनते थे, आज हम सत्ताईस किलोमीटर बना रहे हैं राष्ट्रीय राजमार्ग। उसमें लोग लगे हुए हैं, उनको
अरे आप महाराज नहीं, नेताजी आप ये बताइए, आप राष्ट्रीय राजमार्ग,
बढ़ा रहे हैं। और है, अरे मित्र, अभी हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेंट्रल गवर्नमेंट ने दस लाख लोगों से ज्यादा लोगों को रोजगार दिया है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, इतने सारे रोजगार दिए हैं आपने, ठीक है।
जी, कावे देखिए इनको बुलाइए।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, देखिए, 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 आपस में नहीं, आपस में नहीं, आपस में नहीं, नेताओं को आपस में बहस करने दीजिए, आप लोग सुनिए और फिर सवाल करिए उसी के हिसाब से। बिल्कुल आप पर आ रहा हूँ।
मेरा मेरा एक सवाल ये है आपसे, भारतीय जनता पार्टी से, कि आपने जनता को राह दिखाई पकौड़े तलने की, उसके बाद तेल महंगा कर दिया, तो आप चाह क्या रहे हैं?
ठीक है, पकौड़े तलने की बात कहकर तेल महंगा कर दिया, जनता के साथ ये कैसा आपने खेल कर दिया, ये बताइए।
देखिए ऐसा है कि किस वजह से क्या ये इस समय क्या माहौल है, हम लोग लगे लगातार लगे हुए हैं कि किस तरह से दाम गिराया जाए। आप देखिए एक वैक्यूम आया, कोरोना महामारी ने पूरे उत्तर प्रदेश पूरे देश के अंदर अस्त व्यस्त माहौल कर दिया, सारे सिस्टम फेल हो गए। हमारी सरकार एक एक गरीब हमारे भाइयों को मुफ्त वैक्सीन लगाने का काम कर रही है।
ठीक है, मुफ्त वैक्सीन लगाने का काम कर रही है, ठीक है, मुफ्त वैक्सीन लगाने का काम कर रही है, कांग्रेस पर आएंगे। ये लोग जब ऐसी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, मुद्दों पर लड़ रहे हैं कि हम आएंगे तो ये करेंगे, हम आएंगे तो ये करेंगे, हमने ये किया, हमने ये किया, आप तीन दशक से यहाँ पर सत्ता का जो सुख है उसको भोग नहीं सके, तो आप किस बात पर यहाँ पर मुद्दे पर किस पर फाइट करेंगे? क्योंकि लोग कह रहे हैं कि आप केवल इमोशनल कार्ड खेल रहे हैं, आप लखीमपुर खीरी जा रहे हैं, आगरा जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, प्रियंका गांधी तो इमोशन के लेवल पे खेल रही है। रुकिए, देखिए, आपस में, आपस में मत करिए, आपस में मत करिए, सुनिए, ठीक है, हाँ
देखिए सुनिए, ये महंगाई को लेकर जब 10 पैसा 5 पैसा, इधर सुनिए, 10 पैसा 5 पैसा 20 पैसा तेल बढ़ता था तो ये सारे बीजेपी के लोग सड़क पे सिलेंडर उठा के खड़े हो जाते थे। 400 रुपए में सिलेंडर था, आज 1000 रुपए का हो गया। अंतरराष्ट्रीय मार्केट में कच्चा तेल 60 डॉलर प्रति बैरल आज है और तेल बिक रहा है 100 रुपए में पेट्रोल और 90 में डीजल, अगर मैं गलत कहूं तो बताओ। और कांग्रेस सरकार में अंतरराष्ट्रीय मार्केट में 125 डॉलर बैरल था कच्चा तेल और हम 55 रुपए में डीजल बेचते थे और 60 रुपए में पेट्रोल, पहली बात। दूसरा, 400 रुपए की डीएपी बिकती थी जो आज बढ़कर हो गई 1300 रुपए की, मिल भी नहीं रही। कांग्रेस पार्टी ने उत्तर प्रदेश के लिए प्रतिज्ञाएं ली हैं प्रियंका गांधी जी के नेतृत्व में। 40% महिलाओं को टिकट में भागीदारी, 10 लाख तक का इलाज मुफ्त, इंटर पास बेटियों को स्मार्टफोन, स्नातक पास बेटियों को स्कूटी इलेक्ट्रॉनिक, और दूसरा किसानों का पूरा,
बड़ी दिलचस्प बातें कर रहे हैं नेताजी, ऐसा लग रहा है कि कहीं पर प्रसाद बट रहा है, स्कूटी मुफ्त, ये मुफ्त, वो मुफ्त। हाँ
मेरी बात सुन लीजिए, किसानों का पूरा कर्जा माफ होगा और बिजली बिल हाफ होगा, क्योंकि भाजपा सरकार में 300% बिजली बिल बढ़ा है। दूसरा, जो ये फोटो लगाए जा रहे हैं इधर उधर का, इसका एक ही समस्या, एक ही कारण है, गांजा। सिर्फ गांजा इसकी समस्या है और इस गांजा को प्रियंका गांधी जी ने हटाने का मन बना लिया। हम गांजा को हटाकर रहेंगे उत्तर प्रदेश से।
ठीक है, चलिए ठीक है, आपका व्यक्तिगत हो सकता है कमेंट। ठीक है, कोई कुछ कहना चाह रहा था यहाँ से? कोई?
भैया जब से बीजेपी आई है तभी से क्या गांजा आया है? गांजा क्या कांग्रेस सरकार में नहीं था? कांग्रेस को पहले नहीं सोचना था, अब बीजेपी सरकार में इन्हें गांजा बंद करने का मतलब समय मिला है।
आपके साहब के बात पे बात मिल गई। हाँ,
मैं नेताजी से ये पूछना चाहता हूँ, ये जो कहते हैं कि मैंने विकास करा है, गड्ढा मुक्त प्रदेश बनाया, प्रदेश छोड़िए यही लखनऊ में आइए आप, इनको ये बताइए माननीय उप मुख्यमंत्री जी के घर के सामने की रोड पे आज भी गड्ढे हैं और आप यहाँ पे 60 करोड़ रुपया उत्तर विधानसभा में पास हुआ था सीवर लाइन के लिए, 60 रुपए का काम नहीं हुआ है। आए दिन ओवरफ्लो फ्लो करता है। मैं नगर निगम जोनल अधिकारी के वहाँ जाके 4 एप्लीकेशन डाल चुका हूँ लोगों के साथ, आज तक उसका समाधान नहीं निकला। आप बताते हैं क्या? और 60 करोड़ रुपए पास हुआ है, 60 करोड़ रुपए, 60 करोड़ रुपए में 60 लाख रुपए नहीं लगा इन्होंने पूरे उत्तर विधानसभा में। और कहता गड्ढा, मैंने इसी साल, सुनिएगा, मैं इसी साल अब प्रदेश की बात आता, मैं सीतापुर से महोली निकलता हूँ, 20 बार मैं पहिए बदलवा चुका हूँ अपनी कार के, तीन बार, तीन बार, शावेज खान नाम है मेरा, ठीक है, 3 बार मैं वहां पे मेरी गाड़ी,
बहुत जागरूक है, बहुत जागरूक है। नाम बताइए अपना, नाम बताइए। नगर अध्यक्ष किस चीज के?
नगर अध्यक्ष राज्यसभा राज्यसभा।
सपा के नगर अध्यक्ष हैं आप, प्रगतिशील में हैं।
नहीं मैं प्रगतिशील में हूँ जी, तो आप इसका
अच्छा, आप प्रगतिशील में हैं, आप समाजवादी पार्टी में हैं।
दीजिए।
ठीक है।
पहले आप इसका जवाब दीजिए कि इसका यह कौन सा आपने विकास करा है। आज भी सीवर लाइन गंदा मलबा बह रहा है, कहीं बीमारियां पनप रही इसी पीर बुखारे में, और यही विधायक निधि से साठ करोड़ रुपया पास हुआ, कहाँ आपने लगाया बताइए? कौन नगर निगम में सुनता है, कौन भाजपा का नेता सुनता है? आप इसका जवाब बताइएगा।
बढ़िया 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 नेता है आपकी पार्टी में, बड़े सीधे स्पष्ट सवाल करना जानते हैं। हाँ,
जमीनी, जमीनी काम करने वाले, पब्लिक के मुद्दों को, पब्लिक के काम को लेके जाते हैं। भाजपा वाले पूरे कोविड काल में किसी ने फोन नहीं उठाया, कैबिनेट मंत्री हो चाहे उप मुख्यमंत्री हो, किसी ने भी कोविड काल में फोन नहीं उठाया किसी का।
मुलायम सिंह यादव जी का जिस दिन जन्मदिन था 22 नवंबर, अगर मैं गलत नहीं हूं तो 22 नवंबर को बड़ी हलचल थी कि आपको पार्टी में शामिल कर लिया जाएगा, क्यों नहीं हो सका?
देखिए, ये कयास आप लोग लगा रहे हैं, जो है, जो असली सच्चाई है वो हम लोग को भी मालूम है, हमारे नेता को भी मालूम है। बात हो गई है, जो तरीका, जो तारीख दी जाएगी उस तारीख पे आप लोग को बुला के ऐलान कर दिया जाएगा कि हम एक हैं, हम लोग एक हैं, हमको मैसेज है।
2017 से पहले दंगे होते थे, 2017 के बाद दंगे बंद करवाए बीजेपी सरकार ने, ये आरोप आप पर लगाते हैं।
मैंने आपसे अभी पहले ही बात शुरुआत में कह दिया था कि जो दंगे कराने वाली पार्टी थी वो सत्ता में है। अब इन्होंने दंगे तो दंगे ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगे जब आप जनता का उत्पीड़न पुलिस द्वारा करा रहे हैं।
जब आपकी सरकार थी तो दंगे ये कराते थे,
ये साबित हुआ है। संगीत सोम कौन था ये सब जानते हैं।
मतलब आप अपराध रोकने में, दंगा रोकने में आप काबिल नहीं थे, आप सक्षम नहीं थे।
मैं बता रही हूँ,
आपकी सरकार अगर दोबारा आएगी तो ये दोबारा दंगे करवाएंगे।
नहीं, पह, पहली पहले तो मैं मैं अपने कांग्रेसी साथी को ये जवाब दे दूं कि आज भी भारत में अगर सबसे बड़े दंगों का किसी के ऊपर कलंक है तो वो कांग्रेस पार्टी है, चाहे वो भागलपुर हो, मलियाना हो, मेरठ हो, मुरादाबाद हो, और चाहे कोई, चाहे बाबरी मस्जिद वाला हो। और मैं बात करती हूँ आपसे, उसके अलावा जिस भी सरकार में होता है जो कमियां रह जाती हैं उनको निश्चित तौर पर 2022 में सरकार बनने के बाद उनको पूरी तरीके से सही किया जाए।
देखिए, बड़ा सीधा सवाल यह है कि आपने कहा कि आपकी जब सरकार थी तब बीजेपी दंगे करवाती थी। मैं ये जानना चाह रहा हूं कि अगर 2022 में आपकी फिर सरकार आती है तो बीजेपी फिर से दंगे करवाएगी, मतलब प्रदेश में हर जगह फिर दंगे देखने को मिलेंगे।
बिल्कुल नहीं, दंगे ये कराती थी।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, देखिए आपसी चर्चा से बचिए, आपसी चर्चा से बचिए, बाहर खत्म होने के बाद खूब चर्चा करिएगा। अभी अपने नेताओं को सुन लीजिए, उनका विजन क्या है, क्या कुछ चल रहा है।
देखिए देखिए हमने देखिए हमने उस वक्त भी दंगे कंट्रोल करने की पूरी कोशिश की थी और एक हद तक सुनिए, बात सुनिए, उसके बावजूद उसके बावजूद उसके बावजूद 2022 में अब ऐसी रणनीति तैयार होगी कि ये दंगे क्या कराने के, ये प्रदेश में बिल्कुल खामोश बैठे।
नहीं कर पाए, मतलब आप काबिल नहीं थे। ठीक है, बाजू में बैठे कांग्रेस के नेताजी कह रहे हैं कि आप तो परिवार नहीं संभाल पाए, आप क्या संभालेंगे प्रदेश?
अब परिवार की अगर बात करेंगे तो मैं अगर परिवार पे आऊं तो आपके परिवार में क्या है वो आप भी समझ सकते हो।
नहीं, बढ़िया बहन भाई, बढ़िया चल रहा है सब कुछ। हाँ परिवार में खटपट होती है।
पप्पू में पप, पप्पू में और दीदी में क्या हो रहा है वो नहीं, हम जनता से जुड़े मुद्दों पर बात करते हैं, जनता से जुड़े सवालों का जवाब देना चाहते हैं।
हाँ।
ना हम परिवार में फंसते हैं ना घर बार में फंसते हैं।
आप परिवार में नहीं फंसती, ना ही आप घर बार में फंसती हैं, लेकिन लोग कहते हैं कि आपकी परिवार की पार्टी है। ठीक है, आप पर आरोप लगा दिया है।
देखिए, हमने तो आपको बता दिया, प्रियंका गांधी जी ने, कांग्रेस पार्टी ने जो प्रतिज्ञाएं की हैं उससे उत्तर प्रदेश में विकास होगा, आम आदमी खुशहाल होगा। समाजवादी पार्टी की सरकार में जो दंगे हुए भाजपा के लोगों ने किए, ये कानून व्यवस्था संभाल नहीं पाए, ये प्रदेश क्या आप दोबारा संभालेंगे?
आप बचा लेंगे, आप बचा लेंगे, दंगे होने से बचा सके।
तौर से एक भी दंगा नहीं होगा। और मैं यकीन दिलाता हूं कि आप समझ लीजिए, इसी तरीके से ये मुलायम सिंह यादव जी मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाने की कामना करते हैं और कांग्रेस पे आरोप मढ़ते हैं, आप समझ
आप अब सुई अटक गई है, बार बार बोल रहे हैं कि वो तो मुलायम सिंह यादव जी ही काम ना करते थे। हाँ
कांग्रेस का प्रधानमंत्री होते हुए यहाँ पर इतना बड़ा वारदात हो जाती है कि बाबरी मस्जिद को शहीद किया जाता है, इसका कलंक भी कांग्रेस के ऊपर है।
ठीक है, चलिए ठीक है, उस पर आएंगे, उस पर आएंगे, उस पर आएंगे, उस बात, उस बात पर भी आएंगे। इस बार की, इस बार की जो फाइट है, उस फाइट में अभी तक जो कुछ हुआ है, जितने भी डेवलपमेंट्स हुए हैं आने वाले दिनों में, इसमें आप बसपा को कहाँ देख रहे हैं?
बसपा हमारी बिल्कुल फ्रंट पे है और आने वाली सरकार हमारी बहुजन बहुजन समाज पार्टी की 2022 में बनने जा रही।
अगर कहीं पर ऐसा होता है कि कोलिशन की गवर्नमेंट बनानी पड़ती है, मतलब गठबंधन करना पड़ता है सरकार बनाने के लिए, तो आप बीजेपी के साथ जा सकते हैं?
हमारी पूरी बहुमत से सरकार बनने जा रही है 2022 में।
ठीक है, पूरी बहुमत से बनने जा रही है। अगर समस्या पड़ जाती है तो बीजेपी की तरफ जाएंगे कि सपा की तरफ जाएंगे?
कोई समस्या नहीं पड़ेगी। हमारी सरकार जो 2022 में माननीय बहन जी पांचवी बार मुख्यमंत्री बनने जा रही है।
ठीक है, प्रदेश के लिए ज्यादा आपको लगता है कि संकट में जो प्रदेश को डाल रहे हैं वो बीजेपी वाले डाल सकते हैं या सपा वाले?
बीजेपी सपा दोनों ही डाल रही है, ज्यादा तो बीजेपी डाल रही है ना।
नहीं, ज्यादा किसको मान रहे हैं आप? ज्यादा बीजेपी डाल रही है।
बीजेपी आप देखिए तेल कहाँ पहुंच गया, आप दाल कहाँ पहुंच गई, कड़वा तेल कहाँ पहुंच गया है,
क्या कह दिए, क्या कह दिए?
कोई ऐसा बयान ना देते कल टिकट कट जाए उनकी।
नहीं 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 नहीं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ ठीक है, बताइए।
समझे? अब आप ही देख लिए कड़वा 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 तेल कहाँ जा रहा है।
ठीक है, कड़वा तेल कहाँ जा रहा है? लेकिन उससे पहले एक सवाल है कि बीएसपी में आखिर लोग कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं, एक मिनट, एक मिनट, रुकिए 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 रुकिए, बात सुनिए, बात सुनिए, बात सुनिए, नेताओं को सुनिए, एक मिनट, ये बताइए, लोग कह रहे हैं कि बसपा में दरअसल चल क्या रहा है? विधायक निकलते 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 आधा दर्जन विधायक रह गए, सब तो पार्टी से बाहर कर दिए गए।
बसपा में नेता जाता है, पार्टी नहीं जाती। आज 22% आप देख लिए, इतने चुनाव हारने के बाद ही 22% परसेंटेज हमारा है। नेता चला जाता, नेता बहन जी पैदा करती है नए नेता,
अच्छा, नेता आते हैं जाते हैं, आते हैं जाते हैं, बहन जी वहीं रहती हैं।
वही रहती है जी। हमारा नेता
तो मतलब ब-, बहुजन समाज पार्टी का मतलब है मायावती जी,
जी, लेडी अकेले एक नेता है, मैं
सिर्फ एक, एक नेता की पार्टी मायावती जी की बहुजन समाज पार्टी, बाकी सब आते जाते हैं।
आते जाते रहते हैं। नेता बहन जी पैदा करती हैं। अभी चार मुसलमानों
एक और, एक और आरोप आप पर लगता है, ठीक है, आपने, आपने एक बहुत अच्छी बात की, आपने कहा बहन जी नेता पैदा करती हैं। जो लोग पार्टी से निकाले गए वो कहते हैं कि दरअसल हम 2 करोड़ रुपए मांगे थे, 1.5 करोड़ ही पहुंचा पाए, इसलिए हमें निकाल दिया गया।
आज जो आज जो ने,
तो नेता पैदा कैसे हो रहा है? पैसे लेकर हो रहा है।
आज जो नेता बाहर गए, आप बताइए तो उनकी हालत क्या है?
आज जो बहुजन समाज पार्टी से नेता बाहर गए उनकी हालत क्या है, सड़कों पे घूम रहे हैं।
नहीं, रुपयों वाली बात बताइए। आपने कहा कि बहन जी नेता पैदा करती हैं, लोग जो बाहर निकाले जाते हैं वो आप पर आरोप लगाते हैं कि आप टिकट बांटने के भी रुपए लेते हैं।
वो तो देखिए जब बाहर किया जाता है वो कोई ना कोई ब्लेम तो लगाएंगे ही। अभी सपा से निकाले जाए, बीजेपी से निकाले, हर आदमी ब्लेम लगाएगा कि हमारे साथ ये हुआ। तो ब्लेम लगाना तो देखिए उसका काम है कि हमें इस, इस कारण निकाला गया, और ये कारण पैसे ऐसे का नहीं है, ये सब भ्रम फैलाया जाता है।
भ्रम फैलाने का काम है, पैसे की कोई बात नहीं है। एक बार बहुत अच्छा सा एक टेक पूछना चाहूंगा कि सपा, हाँ
कांग्रेस ने हार मान ली है, कांग्रेस चली गई है।
चलिए देखिए खाली कुर्सी भी दिखा दीजिए। कांग्रेस के नेताजी वो कह रहे हैं कि हार मान ली से चले गए। आप बसपा को कहाँ देख रही हैं? काफी देर से सवाल समझने की कोशिश कर रहा हूं, आप बसपा को कहाँ आंक रहे हैं? क्योंकि उत्तर प्रदेश में पिछले चुनाव में बसपा वर्सेस सपा डायरेक्ट लड़ाई थी, इस बार बसपा कहाँ है?
एक मिनट, एक मिनट, देखिए ये एक बहुत गंभीर सवाल है कि बसपा को कहाँ देख रहे हैं। बसपा की जो मुखिया हैं मायावती जी, उनको मैं एक पुतले से ज्यादा कुछ नहीं समझती हूँ और एक तानाशाह पुतला जिनके आगे किसी की नहीं चलनी है। हमारी पार्टी सर्व समाज को साथ लेकर के चलती है, उसमें हर नेता का सम्मान होता है और एक मामूली कार्यकर्ता भी सीधे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव के साथ जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर, यहाँ पर माननीय जो इनकी हैं नेता मायावती जी तक पहुंच रहे हैं, अपने आप में एक बहुत बड़ा कमाल होता है। तो हमारी और इनकी पार्टी का कोई मुकाबला नहीं है, हम जनता से जुड़े हैं। एक एक प्रत्येक कार्यकर्ता के साथ जब शीर्ष नेतृत्व जुड़ा हो तो आप समझ लीजिए कि उस पार्टी का क्या कद हो सकता है।
ठीक है, आप कह रही हैं कि हम जनता के साथ जुड़े हैं। बाकी लोग कह रहे हैं कि आपके जो पहले समीकरण होते थे, एम वाई समीकरण की बात होती थी आपको लेकर, वो आपने देखा है कि 2017 के बाद वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गया, तो अब आप सबकी बात कर रही हैं, लोग ऐसा कह रहे हैं।
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी ने कॉन्क्लेव में ये साफ कर दिया था कि ये एम वाई का जो आप समीकरण निकालती थी वो मीडिया की देन थी। हमारे वहाँ एम वाई का मतलब है महिला और यूथ, जिसको लेकर के समाजवादी पार्टी आगे बढ़ रही है और उनके साथ जुड़ा हुआ।
ठीक है, एक सवाल है आपको, शायद बार बार आप कहेंगे कि बार बार वही सवाल है। आपने कहा कि इस चीज को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं, उस चीज को आगे लेकर बढ़ रहे हैं, चाचा को कब लेकर आगे बढ़ेंगे?
आपको मैं फिर बता रही हूँ, आपने सवाल दोहरा दिया, चाचा का पूरा सम्मान है। कौन?
सम्मान है, चाचा को ले कब रहे हैं?
मैं बता रही हूँ, साथ क्या, वो बड़े हैं, उनका सम्मान है और
आप कह रहे हैं, अब यही देखिए शब्दों का यही हेरा फेरी है। आप कह रहे हैं साथ है, आप कह रही हैं सम्मान है।
वो सरप्राइज है, बहुत जल्द मिल जाएगा, उसके लिए थोड़ा सा इंतजार।
ठीक है, वो आप कह रहे हैं साथ है, आप कह रही हैं सम्मान है, आप भी कह दीजिए साथ है।
बिल्कुल साथ है और सरप्राइज मिलेगा ये जनता।
ठीक है, तो सरप्राइज उत्तर प्रदेश की जनता को जल्द देखने को मिलेगा, ऐसा कहना है समाजवादी पार्टी के नेता का। अब 10-10 सेकंड जो जो लोग बात कहना चाहते हो, हर कोई अपनी बात कह सकता है। 10-10 सेकंड का समय है, जो भी अपनी बात कहना चाहेगा। ठीक है, ये क्या है?
ये लाइन लगवा के तीन तीन चार चार घंटे बर्बाद किया, जहाँ पाया वहाँ लाइन लगवा दी। बैंक से लेके जो है उन्हीं ने बस कुछ नहीं किया।
कुछ नहीं,
खाद, खाद लेने गए थे आप?
कुछ नहीं, खाली आ रहे हैं जा रहे हैं, बाकी मिल सब रहा, मगर वहाँ चूतिया बने खड़े हैं।
ठीक है, चलिए, ठीक है, चलिए, ठीक है, चलिए, ठीक है। क्या कह रहे हैं आप? आप आपके सवाल का जवाब लूंगा, अभी दूंगा।
तो उसका आंसर ही नहीं दिया।
हाँ
इनसे ये पूछिए, ये किसानों से माफी कब मांगेंगे? ये जो बैठे हैं, ये मोदी जी ने तो मांग ली, ये कब मांगेंगे?
ठीक है, ठीक है, ठीक है, माफी की बात करेंगे।
मेरा सवाल ये है कि बीजेपी की जनता, बीजेपी की सरकार जो है, जैसे आपने विक्रम बेताल देखा है, विक्रम के ऊपर बेताल चढ़ा होता है, वो कहानियां सुनाता है और जनता जो है वो विक्रम है, वो कहानियों में खो सा जाता है। उसके बाद एकदम से विक्रम मतलब बेताल जो है वो गायब हो जाता है। वही जो है बीजेपी सरकार है, ख्वाब की दुनिया में जनता को कर के उसका गुमराह करके गायब हो गए हैं ना।
आप जनता है, नेता है, जनता है, आप गुमराह हो जाते हैं।
बिल्कुल जनता है, बिल्कुल ना पंद्रह लाख आए ना रोजगार मिला। और
अच्छा, आपने, अच्छा ठीक है, आपने सोचा, आप ठीक है, एक एक बात आई, आपने सोचा कि आपको पंद्रह लाख रुपए मिलेंगे इसलिए आप बीजेपी को वोट देकर आ गए।
बिल्कुल हमने सोचा कि बीजेपी आ रही है अच्छा होगा, भाई वही वही विक्रम और बेताल वाला।
विक्रम और बेताल वाली कहानी है, ठीक है।
देखिए भाईजान, जनता है ये, और हमारी लोगों की उम्मीदें 2022 में एक आयरन लेडी जिनका नाम बहन कुमारी मायावती है, और शांतिपूर्वक
कह रहे हैं दिख नहीं रही है, लेकिन
दिख रही हैं, दिखी
दिख रही है, दिख रही है। बहुजन समाज, बहुजन समाज को
साल तलक दिखी, अब और 25 साल में दिखने का पूरा काम हो रहा है।
क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं?
अरे दिखना तो इन, ये इन लोग को नहीं दिख रही है,
वो नहीं दिख रही है, आपको दिख रही है।
हमको तो दिख रही है और लोगों जनता को दिख रही है।
ठीक है,
देखिए, ना सपा की सरकार से ना भाजपा की सरकार से उत्तर प्रदेश में गुंडा अपराधी माफिया डरते हैं तो सिर्फ बहन कुमारी मायावती जी की सरकार से। कानून द्वारा कानून का राज अगर किसी ने स्थापित किया है उत्तर प्रदेश में तो बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी ने किया है।
ठीक है, बड़ा अच्छा लगा। एक बार और बताइए, एक बार और सुनाइए,
ना सपा की सरकार,
एक बार सब लोग सुनिए, एक बार और सुनाइए। हाँ,
ना सपा की सरकार,
अरे रुकिए रुकिए रुकिए, थोड़ी देर रुकिए, थोड़ी देर रुकिए, जिंदाबाद जिंदाबाद करेंगे।
ना सपा की सरकार से ना भाजपा की सरकार से गुंडा अपराधी माफिया डरते हैं तो सिर्फ बहुजन समाज पार्टी की बहन कुमारी।
ठीक है, गुंडा माफिया डरते हैं बहुजन समाज पार्टी की सरकार से, आपसे ना आपसे।
देखिए ऐसा है, बसपा ने तो गुंडा माफियाओं को अपनी पार्टी में शामिल कर लिया था, तो उनसे क्या डरते हैं?
अच्छा,
डरते हैं योगी बाबा से। सरकार में योगी बाबा से गुंडा माफिया डरते हैं, क्योंकि योगी है बहुत सख्त।
योगी है बहुत सख्त, योगी बहुत सख्त कैसे हैं? क्योंकि एनकाउंटर करवा देते हैं, गोली चलवा देते हैं, ठोको नीति है, इसलिए सख्त।
देखिए, ठोकने का मतलब ये नहीं हुआ कि किसी मजलूम को ठोको, किसी गरीब को ठोको का मतलब ये हुआ जो दूसरों को गिरा रहे हैं, मार
अरे ठोक तो दिया साहब, मनीष तिवारी, गोरखपुर का कांड, ये सबको पता है।
उनकी जगह पे पहुंचाओ, ये कहा है।
तो शरीफ लोग भी गलती से ठोक दिए जा रहे हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी हमेशा दृढ़ संकल्पित है कि वो समाज में शांति और सौहार्द की स्थापना करने के लिए जो भी वहां पर विखंडनकारी ताकतें होंगी उनको उनकी जगह पे पहुंचा।
ठीक है, चलिए कार्यक्रम समापन की ओर है। एक आखिरी आखिरी कमेंट लेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि तमाम पार्टी के नेताओं के पास दरअसल जनता के लिए क्या कुछ है। आप समझाइएगा सबसे पहले कि बहुजन समाज पार्टी अगर आती है, सत्ता में आती है, तो लखनऊ के लिए आपके पास क्या कुछ है?
लखनऊ की हालत आप देख लिए जाके, जो पुराना शहर है, हैदरगंज है, बरौरा है, सब आप देख लिए। अगर पानी बरसात हो जाता है तो आठ आठ घंटे पानी की निकासी नहीं हो पाती है। और ये सपा सरकार, माननीय रेहान भाई हमारे विधायक थे और 140 करोड़ रुपया वापस चला गया। अब बीजेपी की पाँच साल सरकार रही, आप देख लिए जाके क्या हालत है इस क्षेत्र की, पूरे जर्जर हालत है, पानी तो नहीं है, बिजली तो नहीं है।
समाधान, समाधान क्या है बसपा के?
सम, समाधान ये है कि हम बसपा सरकार बनती सबसे पहले इसका विकास करेंगे।
ठीक है, सपा सरकार बनते, बसपा सरकार बनते ही सबसे पहले इसका सरकार नाम बताइएगा पहले।
देश के नेता अखिलेश कैसा होना चाहिए और कोई नहीं काम।
अपना है देश का नेता अखिलेश जैसा होना चाहिए। अगर बीजेपी की सरकार बनती है, दोबारा से अगर आप रिपीट करते हैं, तो आपके पास लखनऊ के लिए पिटारे में क्या कुछ है? आपको लगता हो कि ये काम रह गया है, ये काम हम आगे करवाएंगे और ये आपका ड्रीम प्रोजेक्ट होगा?
लखनऊ को उत्तर प्रदेश नहीं पूरे देश में नंबर वन बनाने के लिए लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है, इसका डेवलपमेंट किया जाएगा। और लखनऊ के अंदर आप दावे के साथ कह सकते हैं कि जैसे हमारे अभी भाई ने कहा था कि यहाँ लखनऊ में क्या किया, अटल जी के जमाने में छत्तीस पुल बनाए थे यहाँ पर, अटल जी के जमाने में चार चार महिला कॉलेज बनाए गए थे, अटल जी के जमाने में रानी लक्ष्मीबाई अस्पताल, अटल जी के जमाने में ये डेवलपमेंट जो हुआ है वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुआ है। लखनऊ आज जो लखनऊ बदला हुआ लखनऊ दिख रहा है,
नहीं, एक काम बताइए, आपको लगता है कि आप पूरा नहीं करवा पाए, अगर सरकार रिपीट होती है तो आगे बनवाएंगे?
आने वाले समय में, आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी की सरकार पुनः वापस आएगी, इसमें कोई संशय नहीं है। और आप देखिएगा कि लखनऊ, लखनऊ पूरे एशिया का नंबर वन, लखनऊ पूरे एशिया का नंबर वन शहर कहलाएगा।
ठीक है, वो कह रहा है छत्तीस पुल गिनवा दीजिए, कौन से हैं?
अरे ये सारे रिंग रोड, सारे ये सब जितने ये पुल है आप देखिए तो। अरे मित्र, अटल जी के जमाने की बात मैं कर रहा हूँ।
अरे जो पुल दिख रहा है वो अटल जी के द्वारा बनवाया गया, इतना समझ लिए, बात खत्म है। जो पुल बना है वो अटल जी द्वारा बनवाया गया है, ठीक है, बात खत्म हो गई। आप बताइए कि अगर आपकी पार्टी सत्ता में आती है तो लखनऊ के लिए आपके पास क्या कुछ है?
देखिए, 2012 में हम लोग मिल के लड़े थे, सरकार बनी थी, माननीय अखिलेश
मिलकर लड़े थे? अच्छा,
परिवार मिल के चुनाव लड़ा था, 2012 में सरकार बनी थी और 2012 की सरकार में जितना भी काम माननीय अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री हुए थे, बाकी 13 विभाग के मंत्री माननीय शिवपाल जी थे। ये जितनी भी, जितने भी लखनऊ के पुल हों या पूरे उत्तर प्रदेश में जितना भी डेवलपमेंट का काम था वो माननीय शिवपाल जी के हाथ में था। सरकार 2012 के बाद जिस चुनाव में शिवपाल जी नहीं रहे, समाजवादी पार्टी की हार हुई है।
इस, इससे नसीहत लेते हुए 2022 में हम अगर साथ आते हैं, सरकार भी बनेगी और विकास के काम भी होंगे।
अच्छा, डर, डरते हुए, डरते हुए
और जो गुंडे माफिया जिनका नाम लेते हैं आप, जो गुंडे बन रहे हैं या माफिया बन रहे हैं, ये सबको मालूम है कि शिवपाल जी अगर सरकार में रहेंगे या साथ में रहेंगे तो किसी गुंडे माफिया की हैसियत नहीं कि आग दिखा दे।
किसी गुंडे माफिया की हैसियत नहीं कि आंख दिखा दे। क्यों शिवपाल सिंह यादव से इतना क्यों खौफ खाते हैं लोग?
उनको मालूम है किसको कैसे चलाना है, उनको लाठी चलानी भी आती।
अपने साथ ही चला लेते हैं वो पार्टी में शामिल कराकर।
देखिए, देखिए उनको नेताजी ने, नेताजी ने उनको सारे दांव पे सिखाए हैं।
ठीक है, इन्होंने एक आरोप लगा दिया आप पर।
उन
इन्होंने कहा कि जितने भी विकास के काम हुए थे समाजवादी पार्टी के काल में, वो दरअसल इसलिए हुए थे क्योंकि शिवपाल सिंह यादव एक अहम मंत्रालय संभाल रहे थे और बाद में जैसे शिवपाल सिंह यादव आपसे अलग हुए, आपकी बुरी तरीके से हार हुई और इसी के चलते, इसी डर से अब आप इनको साथ लेकर चलने वाली हैं।
डर से नहीं, डर से नहीं, सम्मान के साथ, इज्जत के साथ, डर से नहीं।
देखिए, बात मैं ये कर रही हूँ कि डेवलपमेंट मंत्रालय नहीं करते हैं, डेवलपमेंट विजन करता है। और वो विजन जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी का था, जब वो मुख्यमंत्री थे, उस विजन ने डेवलपमेंट
डेवलपमेंट किसने किया? विजन ने किया कि शिवपाल यादव ने किया?
आप ये बताइए, मुख्यमंत्री पहली बार 2012 बने ना, उससे पहले भी पीडब्ल्यूडी मंत्री रहे शिवपाल जी, तो क्या उस टाइम विजन नहीं था? डेवलपमेंट जो करते हैं अधिकारी बनाते हैं,
डेवलपमेंट किसने करवाया? अखिलेश यादव की सोच की वजह से डेवलपमेंट हुआ, शिवपाल यादव ने करवाया?
किया प्रस्ताव अधिकारी देते हैं, उस पर अंतिम मोहर मुख्यमंत्री लगाते हैं और कैबिनेट मंत्री लगाते हैं जिसका विभाग होता है।
ठीक है, आप बताइए। ठीक है,
2012 की सरकार की उपलब्धियों को आगे बढ़ाते हुए 2022 में समाजवादी सरकार बनेगी।
अरे अपने नेता को ही सुन लीजिए कम से कम महाराज।
2012 की जो हमारी उपलब्धियां थी उनको आगे बढ़ाते हुए 2022 में सरकार बनते ही उन सारे अधूरे कामों को जो सरकार जाने की वजह से अधूरे रह गए थे, एक तो वो पूरे किए जाएंगे और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि महिला सुरक्षा के ऊपर खास तौर पर ध्यान है राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी का। और मैं ये कहने से गुरेज नहीं करूंगी कि समाजवादी पार्टी में शुरू से महिलाओं का सम्मान रहा है, तो कोई भी पार्टी कितना भी महिलाओं के लिए बात करे, लेकिन आखिरकार सम्मान मिलता है।
आखिरकार सम्मान जो है वो समाजवादी पार्टी में ही मिलेगा। तो ये कानपुर से, लखनऊ से हमारा कार्यक्रम था। लखनऊ में हमने तमाम नेतागण हमारे साथ मौजूद थे। एक बार जोरदार तालियां हो जाए तमाम नेताओं के लिए जिन्होंने बड़ी खूबसूरती के साथ और शानदार तरीके से सवालों के जवाब दिए। इसके साथ ही लखनऊ की जनता के लिए भी एक बार जोरदार तालियां हो जाए। आप यहाँ पर मौजूद रहे, सबने बातचीत की। इसी के साथ लखनऊ से जो हमारी यात्रा है, लखनऊ से जो हमारा चुनावी पड़ाव है, यह आगे बढ़ेगा। आगे भी हम जाकर बातचीत करेंगे और चर्चा को अहम करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि दरअसल उत्तर प्रदेश में माहौल कितना गर्म है। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहेगा News World India के साथ। धन्यवाद। दुख का क्या करें, इस खेत का क्या करें, जो किसानों की मौत हुई उन पर बोलिए। आप कहीं नजर क्यों नहीं आ रहे, सड़कों पर क्यों नहीं आ रहे? आपको डर लगता है बीजेपी से? वोटर जो है दरअसल वो नहीं समझ पा रहा कि वोट किस समाजवाद को दें, इस समाजवाद को दें या उस समाजवाद को दें।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने भी सत्ता हथियाने के लिए दंगे कराए थे। क्लास के सबसे शैतान बच्चे को मॉनिटर बना दिया जाए तो फिर वहां पे शोर शराबा नहीं हो सकता।
चुनाव करीब आने दिए और थोड़ा आपकी माहौल गर्म होने दी, हम लोग और गर्मी बढ़ाएंगे।
कि हमने पूर्वांचल को साथ दिया, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे देकर और जेवर एयरपोर्ट देकर पश्चिम को साथ दिया, विकास की बयार बहा दी। आप जनता की तकलीफ को समझते हैं, दुख को समझते हैं, दर्द को समझते हैं, ठीक है, आप सब समझते हैं, तो आप फिर महंगाई को क्यों नहीं समझते? आप बेरोजगारी को क्यों नहीं समझते?
किसानों का पूरा कर्जा माफ होगा और बिजली बिल हाफ होगा।
जो लोग पार्टी से निकाले गए वो कहते हैं कि दरअसल हम दो करोड़ रुपए मांगे थे, डेढ़ करोड़ ही पहुंचा पाए, इसलिए हमें निकाल दिया गया।
ये लाइन लगवा के तीन तीन चार चार घंटे बर्बाद किया, जहाँ पाया वहाँ लाइन लगवा दी।
ना सपा की सरकार से ना भाजपा की सरकार से उत्तर प्रदेश में गुंडा अपराधी माफिया डरते हैं तो सिर्फ बहन कुमारी मायावती जी की सरकार से।